सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो विक्रांथ चैनल को और बेल आइकन बजाएए आल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए हलो दोस्तो टेक्नो विक्रांथ में आप सभी का स्वागत हैं फाइनली रियल्मी वालों ने अपने रियल्मी 8S 5G के अंदर रियल्मी UI 4.0 based on Android 13 का stable अपडेट रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के उपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है काफी एच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया है और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से new features देखने को मिलता है कौन से bugs fix हुए है साथ ही क्या कुछ नए changes देखने को मिलता है तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का complete detail बताने वाला हूँ दोस्तों तो इसके लिए वीडियो को last तक जरूर देखिएगा तो चलिए इस टाइप करते हैं अब यहाँ पर features bugs वगरे के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप device detail चेक आउट कर सकते हैं जहाँ पर आपको उपर के side में official version देखने को मिलता है और realme 8S 5G का model number RMX3381 देखने को मिलता है बात की जाई सबडेट के basic information की तो यहाँ पर आपको f.03 का new update देखने को मिलता है और इस update को जो size है जो user already realme UI 4.0 में है उनको यहाँ पर 937.04 MB का देखने को मिलता है और जिन user को first time realme UI 4.0 देखने को मिलेगा उसको 5 GB के आसपास को यह update देखने को मिल जाता है और यह आपको realme UI 4.0 के update के साथ official version I mean stable update देखने को मिलता है इसके अलाव बात की जागले change की तो system के अंदर यहाँ पर system में जो भी छोटे मोटे non-issue थे bugs वगरे देखने को मिलता था उसको यहाँ पर fix करके पूरे की पूरे system performance और उसके overall system stability को optimize and improve किया है जिससे की आर भी better experience देखने को मिलता है इस update के साथ साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो dynamic computing engine है उसको यहाँ पर आर भी better तरीके से optimize और improve कर दिया है जिससे की जो system speed, stability, battery life और apps experience वगरे जो है काफी अच्छे तरीके से देखने को मिलता है और साथ ही कोई को user को बीच बीच में lagging issue देखने को मिलता था तो उसको भी इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे की अब आपको और भी better experience देखने को मिलता है इस update के साथ इसके लाव बात की जगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों setting के अंदर home screen and lock screen के अंदर home screen mode में यहाँ पर दोस्तों आपको दो mode देखने को मिलता है एक standard mode और एक driver mode driver mode में आपको कोई भी new features देखने को नहीं मिलता है लेकिन दोस्तों आप जैसे ही standard mode में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको swipe up to search का new features देखने को मिल जाता है जैसे ही इसे apply करते हैं तो आपका phone जो हाँ standard mode में चला जाएगा और उसके बाद दोस्तों आप उपर के site swipe करते हैं तो आपको यहाँ पर direct google search का option देखने को मिलता है आप direct swipe up करके google search से कुछ भी search कर सकते हैं तो यह features दोस्तों मेरे को काफी पसंद आया आपको कैसे लगा दोस्तों आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा इसके अलावा बात की जागले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों wifi connectivity या connection के अंदर यहाँ पर दोस्तों कोई-कोई user को wifi का जो connection है वो properly मिल नहीं रहा है अगर आप wifi connect करते हैं तो वो properly connect नहीं होता है और अगर connect हो जाता है तो वो बीज-बीज में automatic disconnect हो जाता है तो यह problem दोस्तों देखने को मिल रहा था तो उसको इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे की अब आपको wifi का better connection देखने को मिलता है इसके लावा बात की जागले change की तो यहाँ पर दोस्तों जो Bluetooth connection है वो बीज-बीज में फैल हो जाता था अगर आप कोई सभी Bluetooth devices जैसे headphone, airport वगरा connect किये रहते थे Bluetooth से तो वो automatic disconnect हो जाता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके Bluetooth connection के stability को R.B. Better improve और stable कर दिया है जिससे की आपको R.B. Better Bluetooth connection देखने को मिलता है इस update के साथ इसी के साथ दोस्तों किसी-किसी user को यहाँ पर mobile network connection का problem होता था बार-बार up-down, up-down होता रहता था network जो है तो उस problem को भी इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे की अब आपको better network connection देखने को मिलता है इसके लाओ बात कीज़े अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों apps के अंदर अगर दोस्तों आप video apps में video अगरा देखते हैं तो उस time पर अगर आप swipe करते हैं या फिर swipe के साथ volume up-down अगरा करते हैं तो उस time पर आपको tracing issue देखने को मिलता था तो उसको इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे के अब आपको और भी better experience देखने को मिलता है वीडियो apps से video अगरा या movie अगरा देखने में इसके अलाओ बात कीज़े अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों setting के अंदर home screen and lock screen के अंदर swipe down on home screen में यहाँ पर देखेंगे दोस्तों पहले आपको self और notification driver का option देखने को मिलता था लेकिन दोस्तों इस update के बाद आपको तीन option देखने को मिल जाता है self, global search और notification driver का जिसके थुरू दोस्तों आप जो भी option को select करेंगे आप उसके हिसाब से home screen को swipe down करेंगे तो आपको वहाँ पर option देखने को मिल जाएगा जैसे आप self का select करते है तो home screen को swipe down करेंगे तो आपको self का option देखने को मिलता है global search को select करेंगे तो आपको यहाँ पर swipe down करेंगे तो आपको global search का option देखने को मिल जाता है और अगर आप notification driver को select करते है तो आप swipe down करेंगे तो आपको notification drawer देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर आपको तीन option देखने को मिल जाता है जो कि पहले नहीं था इसके अलावा बात की जागले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर नीचेक side battery के section में यहाँ पर देखेंगे दोस्तो features भी वही features है बस यहाँ पर name change कर दिया है और new features की रूप में देखने को मिलता है यहाँ पर देखेंगे wise charging के रूप में देखने को मिलता है और साथ ही at night, all day और off का option देखने को मिलता है तो इस update के साथ यहाँ पर यह वाला features भी देखने को मिल जाता है Apps को Long Press करते हैं तो यहाँ पर आपको Edit वाला New Option देखने को मिलता है यहाँ पर देखेंगे मैं Icons की उपर Long Press कर रहा हूँ और यहाँ पर इसके ओरे सेला Option को क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपको Apps का Name चेंज करने और Apps का आईकन चेंज करने का Option देता है जैसे ही f second name change करेंगे और icons के लिए icons के उपर pencil का icon उसको click करते हैं तो यहाँ पर आपको काफी सारे new icons देखने को मिलता है जिसे आप click करके icons को change कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर change कर दिया हूँ यहाँ पर दोस्तों आपको काफी सारे customization वाला icons देखने को मिल जाता है लेकिन दोस्तों यहाँ पर real me ने अभी image वगरा, photo वगरा को डालने के लिए आपसन नहीं दिया है में भी हो सकता है आगे आने वाले update में icons के रुप में आप अपने photo, image वगरा को भी डाल सकते हैं अभी फिल हाल कुछ इतना ही third party icons देखने को मिलता है जिसे हम change कर सकते हैं यह features दोस्तों काफी best customization features देखने को मिलता है इस update के साथ और यह features दोस्तों मेरे को काफी पसंद आया आपको कैसे लगा आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा इसके लाओ बात की जाए अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों brightness bar का यहाँ पर दोस्तों मैंने पहले भी आपको वीडियो बना कर बताया है कि जो brightness bar है उसको आटो से आफ करने के बाद भी जो brightness bar है वो कम ज़्यादा होते रहता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे की अब आपको better brightness और brightness bar देखने को मिलता है अभी दोस्तों आप आटो वाले option को बंद कर देते हैं और brightness bar को आप अपने अनुसार set करते हैं तो वो उतना में ही रहता है date के साथ fix कर दिया है इसके अलावा बात की जो अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों camera के अंदर अगर दोस्तों आप camera यूज करते हैं फोटो अगर लेने के time पर आपको location का जो watermark है वो so नहीं होता था तो इस features को यहाँ पर add कर दिया है अभी दोस्तों आप setting में जाते हैं और watermark से location वालब features को on करते हैं तो आप जैसे ही photo लेते हैं तो आपको watermark में वहाँ पर location और state का watermark देखने को मिल जाता है इसके अलावा बात की जो अगले change की तो अगर दोस्तों आप charging में लगाते हैं तो उस time पर आपको properly charging देखने को मिलता है लेकिन अगर आप charging से उसको unpin कर देते हैं या निकाल देते हैं तो उस time पर भी आपको message सो होता है कि आपका phone जो है charging में connect हैं तो उस problem को भी इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आपको charging करने के time पर better experience देखने को मिलता है इसके लाओ बात कीज़े अगले change की तो वो आपको मिलता हैं दोस्तो notification panel में यहाँ पर देखेंगे दोस्तो आपका जो notification panel है जिसमें जो दो बड़ा toggles रहता है वो थोड़ा आर भी बड़ा देखने को मिलता है पहले दोस्तो वो थोड़ा छोटा देखने को मिलता था लेकिन इस update के साथ पहले से थोड़ा हलका बड़ा देखने को मिल जाता है एंड गे इस बात की जाई इस update के बाद इसके battery section की तो यहाँ पर आप check out कर सकते हैं इसके जो battery performance है आपको आर भी बेटर देखने को मिलता है पहले जो थोड़ा बहुत battery draining का problem होता था third party apps वगरा ज़्यादा battery consume करते थे तो उन सभी problem को यहाँ पर reduce करके battery performance को आर भी better improve कर दिया है जिससे कि अब आपको better battery backup battery uses देखने को मिलता है साथ ही दोस्तों इसका जो charging speed है वो भी सही देखने को मिलता है बट यहाँ पर दोस्तों अगर आप charging करते हैं तो आपको थोड़ा hitting issue देखने को मिल जाता है एंड गई इस बात की जाए इस update के बाद इसके game performance की तो यहाँ पर जो game performance है वो आर भी better देखने को मिलता है पहले जो game में jitter issue, lagging issue देखने को मिलता था उसको यहाँ पर fix करके game के performance को आर भी better कर दिया है जिससे कि अब आप game खेलते हैं, game play करते हैं तो आपको better gameplay और stable gameplay देखने को मिलता है इस update के साथ तो यह रहा इस update का full review, दोस्तो यह update आपको मिला है की नहीं मिला है और अगर मिला है तो कौन-कौन से bug से देखने को मिलता है आप मुझे comment करके जरूर बताइएगा तो इतना ही था दोस्तो इस video में, वीडियो पसंद आया होगा तो like से और subscribe करना ना भूले मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तो